हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहित सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने Rsl tech चैनल में। आज की वीडियो में लेके आए टूल किट पे। टूल किट नई अपडेट होके आ चुकी है 4.1.5, ठीक है। इसको कैसे हम अपने एंड्रॉइड मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम आ रही थी टूल किट इंस्टॉल नहीं हो पा रही थी, वो सबकी सब यहाँ पे सॉल्व कर दूंगा। अगर वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, सर जो मैं वीडियो को नोटिफिकेशन होगी सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन करना और यहाँ पे ऊपर आपने सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है Yandex, ठीक है। तो सिर्फ Yandex आपने टाइप करना, उसके बाद आपने इसे सर्च कर लेना। तो मैं यहाँ पे टाइप करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। सेम आपने यही टाइप करना, सर्च कर लेना और यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे आपको यहाँ पे Yandex browser beta वाला ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इस ब्राउज़र को आपने डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो आपने इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इंस्टॉल कर लेंगे इसके बाद आपने सेकंड वाली एप्लीकेशन यहाँ से सर्च कर लेनी है, ठीक है। फिर से सर्च बॉक्स में जाना है और यहाँ पे आपने टाइप करना है Zip file, ठीक है, फॉर। जैसे आप टाइप करेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर पे ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपने ओपन करके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जैसे इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉल करने के बाद इसके बाद आपने क्या करना है, सभी एक एक स्टेप फॉलो करना, मेरा जो भी मैं कर रहा हूँ सेम आपने यही करना है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको ये मैं दिखाता हूँ, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, उस लिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो उस लिंक को आपने अपने क्रोम ब्राउज़र से ओपन कर लेना है। तो जैसे आप इसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद कुछ ये इस तरह से लिंक ओपन होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ये एम पूरा कंप्लीट होगा। जैसे कंप्लीट हो जाए यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा साइड पे, ठीक है। आपने इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं ये लाइन पूरी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगी यहाँ तक, ठीक है। ऊपर आप परसेंटेज देख सकते हैं। तो जैसे ये कंप्लीट हो जाएगी, मैं दिखाता हूँ आपको कंप्लीट करवा के। यहाँ पे थोड़ा सा आपने वेट करना है। वेट करने के बाद जैसे ये पूरा हंड्रेड परसेंट हो जाए तो इसके बाद यहाँ पे आपको सेव फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कंप्लीट ही होने वाला है, तो ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे आपको सेव फाइल का ऑप्शन मिल गया, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल दो ही सेकंड में डाउनलोड हो जाएगी। तो ये नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो चुकी है। जैसे ये डाउनलोड हो जाए इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ से आपने बाहर आना और सेकंड वाली एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है, जिप वाली, ठीक है। तो ये मैं ओपन कर रहा हूँ, सेम आपने यही करना है, ठीक है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद जो फाइल अभी अभी आपने डाउनलोड की है, जहाँ भी जिस भी फोल्डर में डाउनलोड हुई है उस फोल्डर को आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। एक एक स्टेप फॉलो करना है। यहाँ से आप गलती करते हो तो आपने क्या करना है, यहाँ पे जो भी आपकी फ़ाइल है जो जहाँ भी डाउनलोड हुई है उसे आपने ओपन करना है, जिस भी फोल्डर में डाउनलोड हुई होगी, ठीक है। तो जैसे मेरी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाइल डाउनलोड हुई है, Zip file, ठीक है। तो आपने कहना है यहाँ पे दो सेकंड के लिए इसे होल्ड करके रखना है। तो इसको जैसे आप दबा के रखेंगे, ठीक है, तो मैं यहाँ पर रखता हूँ दबा के। इसके बाद आपने क्या करना है, ऊपर आपको थ्री डॉट दिखेंगे, ठीक है, आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे नीचे आपने आना है, यहाँ पे आपको डीकम्प्रेस का ऑप्शन मिलेगा, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपने नीचे ओके पे क्लिक करना है। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे इसके बाद जो ऐड आएंगी तो इसको कैंसिल कर देना है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे कैंसिल कर देना है। ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ये फोल्डर बना हुआ मिल जाएगा, ठीक है। सेम ऐसा ही फोल्डर ऊपर मिल जाएगा। ये नीचे वाला Zip file है, ऊपर वाला आपको ये फोल्डर मिल जाएगा। तो यही फोल्डर हमारे काम का है। अगर ये आपका एसडी कार्ड में सेव हुआ है तो आपने एसडी कार्ड से बाहर निकालना है, इसको कॉपी करना है और इसको आपने फ़ोन स्टोरेज में सेव करना है, ठीक है। अगर ये एसडी कार्ड में होगा तो ये बिल्कुल वर्क नहीं करेगा, तो आपने इसे मूव करके फ़ोन स्टोरेज में सेव कर लेना है, ठीक है। जैसे फ़ोन स्टोरेज में डाल देंगे, इसके बाद आपने क्या करना है, इसे Yandex Browser को ओपन करना है, ठीक है। तो जैसे Yandex Browser को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे क्या करना है मैं दिखाता हूँ। तो जैसे Yandex Browser को ओपन करेंगे, यहाँ पे सर्च बॉक्स में आपने टाइप कर देना है क्रोम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टाइप करके आपको दिखा रहा हूँ, सेम जो मैं टाइप करता हूँ यही टाइप करना है, ठीक है आपने। तो मैं यहाँ पे Chrome double dot slash slash extension आपने सेम यही टाइप कर देना है जो भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो आपने ये टाइप करके, ये मेरी स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं, सेम आपने यही टाइप करना है। उसके बाद आपने यहाँ पे गो पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे गो पे क्लिक करेंगे तो मैं क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको मैं जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे नंबर फर्स्ट पे आपको यहाँ पे डेवलपर मोड का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये ऑफ होगा तो आपने इसे ऑन कर देना है। जैसे ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे साइड पे आपको एक नया ऑप्शन मिल जाएगा लोड का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं यहाँ पे लोड का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद नीचे अटैच फाइल पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप अटैच फाइल पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे किसी पे भी आपने क्लिक करने करना। कई बंदे क्या करते हैं, यहाँ से डायरेक्ट ओपन करने की कोशिश करते हैं, कहीं यहाँ पे अदर फोल्डर से ओपन करने की कोशिश करते हैं। यहाँ कहीं से भी नहीं करना, ठीक है। यहाँ कहीं भी क्लिक नहीं करना आपने। आपने क्या करना है, यहाँ पे ऊपर आपको थ्री लाइन दिख रही होंगी, ठीक है। तो आपने सिर्फ इस पर क्लिक करना है, चाहे जिस भी फोल्डर में हो आप, आपने थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने फ़ोन स्टोरेज को ओपन करना है, ठीक है। एसडी कार्ड को ओपन नहीं करना, यहाँ पे फ़ोन स्टोरेज को ही आपने ओपन करना है और फ़ोन स्टोरेज में ही वो फोल्डर आपने मूव करके रखना है, कॉपी करके रखना है, ठीक है, जो फोल्डर आपने Zip file से बनाया था। इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे जो फोल्डर जहाँ भी आपने कॉपी किया होगा, जहाँ तो आपका बना होगा, ठीक है, फ़ोन स्टोरेज में ही, तो आपने क्या करना है उस फोल्डर को ओपन कर लेना। तो मेरा डाउनलोड में है तो मैं डाउनलोड को ओपन करता हूँ और यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं ये T T F F T F F आपका फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसको फोल्डर को आपने ओपन कर लेना है। तो जैसे आप इसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको मैनिफेस्ट का आपको यहाँ पे फाइल मिल जाएगी। तो आपने क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे नई वाली टूल किट आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस तरह की टूल किट आ जाएगी। जैसे जैसे मैंने बताया सेम ऐसे ही करेंगे तो आपकी टूल किट आ जाएगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। Thank you दोस्तों एंड बाय बाय।